Welcome dear candidates, अगर आप HSSC की जो है वो फॉर्म फिलअप कर रहे हो Haryana Police Constable की अराउंड सिक्स थाउजेंड इसमें वैकेंसी है, तो सिलेक्शन की चांसेस भी जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है। अब यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो फॉर्म आई है इसमें अगर आप जो है वो ओबीसी category से बिलोंग करते हो, यानी कि अगर आप BCA या फिर BCB category से बिलोंग करते हो तो आपको जो है वो Reservation Benefit मिलेगा। और इसके लिए आपके पास एक वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए और साथ ही जो है वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। तो आप देखो कि अगर आप फॉर्म फिलअप कर रहे हो तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो BCA या फिर BCB की आप जिस भी category से बिलोंग करते हो आपके पास एक वैलिड सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि 2023 टू 2024 के लिए वैलिड हो। और ये जो आपका सर्टिफिकेट है ये फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद बना हो तभी ये सर्टिफिकेट वैलिड होगा। और जो सर्टिफिकेट है वो आपका ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 2024 के पहले बना होना चाहिए। मैं आपको रिपीट रिपीट कर देता हूँ कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद बना होना चाहिए एंड ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल मार्च 2024 के पहले बना होना चाहिए। अगर आपका सर्टिफिकेट पुराना है तो आपको एक न्यू सर्टिफिकेट इशू कराना होगा, तभी जो है वो आपको Reservation का Benefit मिल पाएगा। और साथ ही यहाँ पे आप देखोगे कि ओबीसी जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अगर आप बनवाते हो तो वो वाला यहाँ पे आपका वैलिड नहीं है। तो मेक श्योर कि आपको जो है वो ये सभी चीज़ें पता हो बिफोर अप्लाइंग the category. तो अब यहाँ पे आप जो है वो यहाँ पे आप देखोगे कि अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हो तो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स को कोई भी Reservation का Benefit नहीं मिलेगा, उन्हें जो है वो जनरल कैंडिडेट की तरह ट्रीट किया जाएगा। सो मेक श्योर कि आप फॉर्म फिल करते समय अगर आप इवन भी अगर आप ओबीसी category में बिलोंग करते हो तब भी आपको ओबीसी फिल नहीं करना है, आपको जनरल category ही फिल करनी है। तो ये गलती मत करना अगर आप अदर स्टेट वाले स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हो। और अगर आप ओबीसी में लाई करते हो फिर भी आपको ओबीसी का Reservation नहीं मिलेगा। आपके पास एक वैलिड ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि Haryana Government के द्वारा इशू किया गया हो, और वो भी फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद। सो I hope कि मैंने जो है वो बहुत क्लियरली मेंशन कर दिया कि आपको Reservation का Benefit उठाने के लिए क्या-क्या देना होगा। एंड फॉर केस कि अगर आपके पास जो है वो category certificate provide कर रहे हो तो आपके पास एक जो है वो हरियाणा बोनीफाइड रेसिडेंट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। मीन्स आपके पास एक डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा। तो आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट और अपना BCA या BCB जिस भी category का सर्टिफिकेट आप, आप जिस भी category से बिलोंग करते हो उसका रिस्पेक्टिव सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा, जो कि आपको अपने नियर बाई ब्लॉक या फिर तहसील से जाके आप बनवा सकते हो, सर्कल ऑफिसर या रेवेन्यू ऑफिसर या फिर तहसीलदार से। सो I hope कि ये जो पॉइंट्स थी मैंने जो है वो समराइज़ कर दी है। सो आप जो है वो इसके बेसिस पे Reservation ले सकते हो।
Now talking about preparation, तो अगर प्रिपरेशन की बात करें तो आप यहाँ पे जो है वो enough number of test series आप ले सकते हो HSSC की या फिर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशंस की। तो देखो यहाँ पे जो है वो आप अराउंड 235 टोटल टेस्ट आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। ओके, सो ये भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो चाहे तो। और टेक्स्ट बुक की जो है वो uh, बहुत ही means enough number of test series चलते रहती है, तो वो भी आप एक बार देख लेना। और सुपर कोचिंग ये भी ऑप्शन रहता है आपके पास। और इसकी मैं बात करूँ अगर प्राइसिंग की, तो देखोगे कि इसकी प्राइसिंग जो है वो अराउंड कभी टू ईयर की ऑप्शन रहती है, कभी थ्री ईयर की ऑप्शन रहती है, तो ये आपको प्राइसिंग रहती है। लेकिन मैं आपको एक कूपन कोड दे देता हूँ, ये वाला जो कूपन कोड है इसको आप अप्लाई करोगे तो फिर आपको जो है वो फ्लैट टेन टू ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। So after applying this you can avail the avail the discount and you can also search for more examination in this segment.